जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग जीन पियाजे का जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है उसके thirty most important PYQ question solve करेंगे, जो आने वाले सीटेट एग्जाम के लिए बेहद ही कारगर साबित होंगे। और जो लोग नए हैं, अगर उनको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की द्वितीय अवस्था है। तो पियाजे ने जो चार अवस्थाएं बताई थी उसमें से दूसरी अवस्था कौन सी है, क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। दूसरी अवस्था कौन सी है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। और बात की जाए पहली अवस्था की तो ज्ञानेंद्रिय या फिर इसी को संवेदीगामक अवस्था कहते हैं। दूसरी हो गई पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरी हो गई मूर्त संक्रियात्मक और चौथी औपचारिक संक्रियात्मक या फिर इसे ही अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है। और बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ये है कि जो पहली अवस्था होती है संवेदीगामक, इसकी एज होती है जीरो से दो वर्ष। उसके बाद दूसरी अवस्था जो होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसकी एज होती है दो से सात वर्ष। और जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसकी एज होती है सात से ग्यारह वर्ष। और जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था जो चौथी अवस्था है, जिसे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था भी कहते हैं, इसकी एज होती है ग्यारह से पंद्रह वर्ष। तो ये सभी बातें बताई थी जीन पियाजे ने, जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। और एक पॉइंट और नोट करना है, जीन पियाजे जो थे, जीन पियाजे, जीन पियाजे किस देश के मनोवैज्ञानिक थे? स्विट्जरलैंड के। कहाँ के? स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। और इनकी बहुत एक फेमस पुस्तक है the language, the language of the thought of the child, child, the language of thought of the child. ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? जीन पियाजे के द्वारा। तो ये सारे पॉइंट आप लोगों को नोट करने, सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है पेपर की दृष्टि से और बहुत बार पूछे भी गए हैं। और अगला पॉइंट जो है इसमें से कि सीरीज वाइज आपको अवस्थाएं याद रखनी है। पहली कौन सी हो गई? ये वाली संवेदीगामक, दूसरी हो गई पूर्व संक्रियात्मक, तीसरी हो गई मूर्त संक्रियात्मक और चौथी हो गई अमूर्त संक्रियात्मक। इनका जो क्रम है ये आपको बहुत अच्छी तरीके से याद होना चाहिए, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पेपरों में पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, किस अवस्था में बच्चे वस्तु स्थायित्व की समझ तो बना लेते हैं परंतु यह नहीं समझ पाते कि क्रियाएं परिवर्तनीय हैं और उनके निर्णय चीज़ों की मौजूदा दिखावट पर निर्भर करते हैं। तो यह क्वालिटी कौन सी अवस्था में पाई जाती है बच्चों में? या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में।
किस स्तर पर बच्चों में अपने आसपास की दुनिया के बारे में एक जीववादी दृष्टिकोण होता है और वे मानते हैं कि पेड़ पौधों और चलते हुए बादलों और लुढ़कते पत्थरों की मनसाएँ और इरादे हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि जो जीववादी है, जीववादी का मतलब यही होता है कि बच्चा जो है सभी चीज़ों को सजीव समझता है, ये समझता है सभी चीज़ों में जान है। तो यह पूछा गया है यह क्वालिटी बच्चे में यह गुण कौन सी अवस्था में पाया जाता है? तो यह पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का गुण होता है। बच्चे की जो दूसरे, जो जीन पियाजे ने जो दूसरी अवस्था बताई थी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तो इसी में ये गुण पाए जाते हैं बच्चे में। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा समझ बना लेता है कि प्रतीकों का इस्तेमाल वस्तुओं को प्रतिनिधित्व करने के लिए किया जा सकता है? अगर बच्चे के सामने साइकिल नहीं है तब भी साइकिल शब्द सुनकर उसके मस्तिष्क में एक प्रतिबिंब बन जाता है। तो ये कौन सी अवस्था में होती है इस तरह की घटनाएँ? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। चीज़ों का प्रतिबिंब बच्चा तभी बना पाता है जब उनके सामने वो चीज़ें उपस्थित नहीं होती हैं। तो यह विशेषता जो होती है यह होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की। अफसा आलू के एक चिप्स को दिखाते हुए कहती है तितली। जीन पियाजे के अनुसार इस प्रकार का प्रतीकात्मक विचार किस अवस्था की विशेषताएं हैं? तो इस प्रकार के जो प्रतीकात्मक विचार बच्चों में पाए जाते हैं ये भी पाए जाते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। अगला क्वेश्चन है, किस अवस्था में बच्चे लाक्षणिक कार्य करना प्रारंभ कर देते हैं और उनमें भाषा कौशल तेजी से विकसित होता है? तो ये भी क्वालिटी बच्चों में जो पाई जाती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। एक बालक को 20 भूरे रंग के लकड़ी के मनके और दो सफ़ेद रंग के लकड़ी के मनके दिए जाते हैं। बालक से पूछा जाता है, तुम्हारे पास लकड़ी के अधिक मनके हैं या भूरे रंग के अधिक मनके हैं? बालक कहता है, भूरे रंग के मनके अधिक हैं। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बालक कौन सी अवस्था में है? देखो, 20 भूरे रंग के लकड़ी के मनके दिए गए और दो सफ़ेद रंग के लकड़ी के मनके दिए गए। अब वह डिफरेंट नहीं कर पाता है, मतलब चीज़ों में क्या कंफ्यूज रहता है। अब उससे क्वेश्चन पूछा गया कि मतलब कौन से रंग के मन के अधिक हैं, भूरे रंग के या फिर लकड़ी के? तो बच्चा क्या बताता है, भूरे रंग के मन के अधिक हैं, क्योंकि वह समझ नहीं पाता कि दोनों लकड़ी जो, जो दोनों मन के हैं ये क्या है, लकड़ी के मन के हैं। तो इस प्रकार के जो विचार क्वालिटी पाई जाती है ये भी पाई जाती है बच्चे के पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में।
अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास के किस काल में बालक वस्तुओं के लिए प्रतीकों का इस्तेमाल करने लगते हैं और तार्किक मानसिक समझ उभरने लगती है? तो यह क्वालिटी बच्चों में पाई जाती है पूर्व संक्रियात्मक काल में, पूर्व संक्रियात्मक काल में। उसके बाद क्वेश्चन है, विपरीत करने की योग्यता पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के आधार पर किस अवस्था का गुण नहीं है? तो विपरीत करने की योग्यता किस अवस्था का गुण नहीं है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का। विकास की पूर्व संक्रिया अवस्था निम्न में से किसने दिया था? पियाजे ने। किसने? पियाजे ने। एक छोटी बालिका प्रतीकात्मक खेल कर पाती है पर अभी दूसरे व्यक्ति का दृष्टिकोण नहीं समझ पाती और वह अपनी पकड़ से बाहर की घटनाओं की वजह से आसानी से परेशान हो जाती है। जीन पियाजे द्वारा सुझाए गए चरणों में से कौन सा चरण इस बालिका के वर्तमान स्तर को अंकित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। अब एग्जाम्पल देख लो, ऐसे समझते हैं कि कोई छोटा बच्चा होता है, अगर वो रो रहा है उसको चॉकलेट दे दी गई, ठीक है, तो खुश हो जाता है और रोना बंद कर देता है। तो अगर उसके मम्मी पापा या कोई अन्य व्यक्ति रो रहा है तो वह क्या समझेगा? वह ये समझेगा कि इनको भी चॉकलेट दे दी जाएगी अगर, तो ये भी खुश हो जाएंगे। तो इस अवस्था में बच्चे क्या होते हैं, अपने विचारों और दूसरे के विचारों में डिफरेंट नहीं कर पाते हैं। तो ये क्वालिटी कौन सी अवस्था में होती है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। जीन पियाजे के अनुसार विकासात्मक बदलाव की प्रक्रिया निम्न में से किन विशिष्ट संज्ञानात्मक प्रकार्यों द्वारा घटती है? इसका आंसर हो जाएगा समावेशन एवं समावेजन के द्वारा, समावेशन एवं समायोजन के द्वारा। जीन पियाजे के सिद्धांतों के अनुसार अनुकूलन किन दो मूल क्रियाओं को समाहित करता है? तो अनुकूलन जो है समाहित करता है समायोजन और समावेशन को, समायोजन और समावेशन को। पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास दुनिया के अनुकूल के माध्यम से होता है। यह किसके माध्यम से होता है? यह होता है आत्मसातकरण और सामंजसन, अकोमोडेशन जिसको अनुकूलन कहते हैं, उसके माध्यम से। जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप स्कीमा निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में घटित होता है। इन दो प्रक्रियाओं को जाना जाता है। तो इन दोनों प्रक्रियाओं को जाना जाता है समावेशन और समायोजन के रूप में, समावेशन और समावेजन के समायोजन के रूप में।
एक पाँच साल की बच्ची को उसकी शिक्षिका ने पाँच छोटे पत्थर दिए। बच्ची ने उन पत्थरों को अलग अलग प्रकार से लगाया, एक छोटी लाइन, एक बड़ी लाइन, एक वृत्त। फिर उसने उन पत्थरों को बार बार गिना। जीन पियाजे के अनुसार यह बच्ची निम्न में से किस संज्ञानात्मक स्कीमा को ग्रहण करने की कोशिश कर रही है? तो बच्ची वो क्या कर रही है? वह संक्रमण, तो बच्ची वो क्या कर रही है? बच्ची कर रही है संख्या का संरक्षण, संख्या का संरक्षण कर रही है। यहाँ पे हम बताने जा रहे थे संक्रमण अनुमति नहीं होगा, संख्या का संरक्षण होगा आंसर इसका। अब अगला प्रश्न यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा पियाजे के सिद्धांत की आलोचना प्रस्तुत करता है? पियाजे को यह विश्वास नहीं था कि बच्चे बुद्धिमान होते हैं। पियाजे ने पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में बच्चों की क्षमताओं को कम कर आंका था। पियाजे ने बच्चों को ज्ञान की सक्रिय संरचना करने वाला नहीं माना था। पियाजे ने विकास की प्रक्रिया को सतत माना था। अब क्वेश्चन यह है यहाँ पे कि पियाजे के सिद्धांत की आलोचना क्या है? तो पियाजे ने पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में बच्चों की क्षमताओं को कम कर आंका था, तो यह क्या है? इसकी आलोचना है सिद्धांत की। अगला प्रश्न यहाँ पे है, जीन पियाजे ने विकासात्मक अवस्थाओं को किस क्रम में प्रतिपादित किया? तो सबसे पहले बताई थी संवेदी गामक अवस्था, फिर उसके बाद पूर्व संक्रियात्मक, फिर उसके बाद मूर्त संक्रियात्मक, फिर उसके बाद औपचारिक संक्रियात्मक। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो दिया गया संवेदी गामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक, उसके बाद औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार मूर्त संक्रियात्मक अवस्था उम्र शुरू होती है। जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की उम्र शुरू होती है सात वर्ष से स्टार्ट होती है और ग्यारह वर्ष तक चलती है, सात से ग्यारह वर्ष। पियाजे मुख्यतः के क्षेत्र में योगदान देने के लिए जाने जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ज्ञानात्मक विकास या फिर संज्ञानात्मक विकास के लिए। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सांवेदिक, मूर्त, अमूर्त के रूप में। पियाजे का सिद्धांत संबंधित है बालक के संज्ञानात्मक विकास से, संज्ञानात्मक विकास से।
पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ कर देता है? अब किसी भी क्वेश्चन में अगर मिल जाए अमूर्त और पूछा जाए कि बच्चे की कौन सी विशेषता होती है, कौन सी अवस्था की, तो उसमें से हमेशा जो चौथी अवस्था होती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ही हम लोग आंसर मारेंगे, टिक करेंगे, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। राधा ने अपने छात्रों से उनके लिए एक अध्याय से प्रश्न बनाने और उससे संबंधित उत्तर लिखने के लिए कहा। एक छात्र संज्ञानात्मक विकास के किस चरण में इस कार्य के निहितार्थ से सबसे अधिक लाभान्वित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा औपचारिक संक्रियात्मक चरण में, औपचारिक संक्रियात्मक चरण में। किस चरण में बच्चों में संरक्षण का सिद्धांत विकसित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। jeen piyaje के संज्ञानात्मक विकास के किस स्तर पर बच्चे लंबाई व भार जैसे गुणात्मक आधारों पर वस्तुओं को व्यवस्थित कर पाते हैं, परंतु अमूर्त संरचनाओं की संक्रियात्मकता में कठिनाई महसूस करते हैं? तो ये क्वालिटी पाई जाती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई थी पियाजे द्वारा। किसके द्वारा? पियाजे द्वारा। उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र में, द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र में। अब यहाँ पे थर्टी नंबर और लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है। यह अवस्था है, यह अवस्था अमूर्तता की बात की जा रही है तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या फिर अनौपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होगी। इसकी एज होती है सात से ग्यारह वर्ष या फिर उससे अधिक। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सात से बारह वर्ष तक, सात से बारह वर्ष तक।